नमस्कार दोस्तों, हम सबको पता है कि इंडिया और कनाडा की गवर्नमेंट के बीच में एक खिंचाव हमेशा से है खालिस्तानी terrorist को लेकर के। इंडियन गवर्नमेंट का कहना है कि कनाडा जो है वो हमेशा खालिस्तान के जो सेपरेटिस्ट terrorist एलिमेंट्स हैं उनको शरण दे रहा है। तो रिसेंटली अभी एक और Canada-based gangster था ये लखबीर सिंह नाम का, इसको इंडिया ने terrorist घोषित कर दिया है। यूएपीए के अंडर में इसको terrorist घोषित किया गया है। तो बेसिकली हम इस वीडियो में ये तो न्यूज हम देखेंगे ही कि एक्चुअल में हुआ क्या है और यूएपीए एक्ट कैसे किसी पर्सन को terrorist घोषित करता है उसके बारे में भी जानेंगे, इस एक्ट के बारे में कंप्लीट details जानेंगे। प्लस हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये सारे जो खालिस्तानी मूवमेंट के सेपरेटिस्ट एलिमेंट्स हैं ये कनाडा में ही जाकर के शरण क्यों लेते हैं, कनाडा इनके लिए सेफ हेवन क्यों बन चुका है। तो बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है theIAShub team की तरफ से कि theIAShub team ने अपना अचीवर्स बैच लॉन्च किया है। इस बैच के अंडर में 100 स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया जाएगा एक Scholarship टेस्ट के बेसिस पर और इन 100 स्टूडेंट्स पर स्पेशल मेहनत और फोकस की जाएगी। ये पूरा बैच MK Sir की गाइडेंस में चलेगा। प्लस जो ये 100 स्टूडेंट्स होंगे इनको 60% तक का Scholarship भी दिया जाएगा। ये बैच सेकेंड जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो या इस बैच के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उस पर जाकर के अपना फॉर्म फिल कर दीजिए। अब अगर देखें एक्चुअल में हुआ क्या है तो देखो, Ministry of Home Affairs ने इस लखबीर सिंह को, जो कि एक खालिस्तानी terrorist ग्रुप से ताल्लुक रखता था, पहले ये gangster था, बाद में ये जाकर के खालिस्तानी सेपरेटिस्ट ग्रुप के साथ मिल गया था। उसको अभी हाल ही में, आज की न्यूज है ये, कि उसको terrorist इंडियन गवर्नमेंट ने घोषित कर दिया है यूएपीए के अंडर में। अब अगर पहले यूएपीए समझ लेते हैं कि आखिर में यूएपीए के अंडर में terrorist घोषित कैसे करते हैं किसी को। देखो, बेसिकली यूएपीए एक एक्ट है जो कि 1967 में आया था। अब इस एक्ट का पूरा नाम है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट। अब आप इस एक्ट के नाम से ही समझ रहे होंगे कि अनलॉफुल एक्टिविटीज जो पर्सन करता है उसको इस एक्ट के अंडर में terrorist घोषित किया जाता है। बट एक्चुअल में अनलॉफुल एक्टिविटीज होती क्या है? देखो, अगर यूएपीए के अंडर में अनलॉफुल एक्टिविटी देखा जाए जो कि डिफाइन करता है ये एक्ट, ये एक्ट कहता है कि अगर कोई भी एक्टिविटी जो कि इंडिया के टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को हर्ट करती है वो एक्टिविटी को अनलॉफुल कहा जाएगा। टेरिटोरियल इंटीग्रिटी मतलब कि जैसे खालिस्तान की बात हो रही है, देश से एक हिस्सा अलग करने की बात हो रही है, तो ये एक अनलॉफुल एक्टिविटी है। इसके साथ साथ कोई भी ऐसा कार्य आपका जो कि इंडिया की सोवरेनिटी को हर्ट कर सकता है उसको भी अनलॉफुल माना जाएगा। अब इस एक्ट के अंडर में सेंट्रल गवर्नमेंट को कंप्लीट पावर दी जाती है कि अगर उसको किसी पर्सन के एक्ट अनलॉफुल लगते हैं तो इस यूएपीए एक्ट के अंडर में वो उस पर्सन या उस ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर सकते हैं, प्लस terrorist भी घोषित कर सकते हैं। और यही अभी रिसेंट में लखबीर सिंह के साथ हुआ है। इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी Ministry of Home Affairs ने एक ऑफिशियल गजेट के थ्रू लखबीर सिंह को terrorist घोषित कर दिया है।
और इस एक्ट का एक बिल्कुल क्रिटिसाइजिंग पॉइंट हमेशा से ये कहा जाता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को ना इस एक्ट के थ्रू बहुत स्वीपिंग पावर दे दी गई है, मतलब उनको क्वेश्चन नहीं कर सकते आप, कंप्लीट उनको पावर है कि वो किसी भी पर्सन के एक्ट को अगर अनलॉफुल मानते हैं तो उसको वो एक ऑफिशियल गजेट के थ्रू जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से आती है उसको terrorist घोषित कर सकते हैं। और वही अभी लखबीर सिंह के केस में हुआ है। बट अगर देखा जाए जो ये आतंकी था लखबीर सिंह, बेसिकली इसने सबसे बड़ा जो कांड किया था वो 2021 में किया था। 2021 में इसने आरपीजी का यूज करके जो पंजाब पुलिस का इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर था मोहाली में स्थित था, वहां पर इसने अटैक किया था। हालांकि वहां पे कोई कैजुअलिटी नहीं हुई, लेकिन ये बड़ा ही एक घिनौना अटैक उसने करा था। देखो ये जो गैंगस्टर्स, ये लोग गैंगस्टर्स हैं ना, बेसिकली इनके ऊपर बहुत सारे केसेस होते हैं और ये बहुत छोटे मोटे गैंगस्टर्स हैं पंजाब के, जो कि एक जाकर के किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिल जाते हैं, वहां के पॉपुलर सपोर्ट के लिए, वहां के कुछ लोगों के सपोर्ट के लिए खालिस्तान मूवमेंट के में जाकर मिल जाते हैं, वहां के सेपरेटिस्ट मूवमेंट में काफी बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। बेसिकली होते ये गैंगस्टर हैं, कोई बहुत अच्छे आदमी नहीं होते, कोई आम आदमी नहीं है ये लोग। ये आप देखोगे सारे के सारे गैंगस्टर्स हैं और ये जाकर के किसी ना किसी ग्रुप से मिल जाते हैं और फिर उसके थ्रू ये देश छोड़कर भाग जाते हैं। ऐसे ही इस लखबीर सिंह ने भी किया था। बेसिकली एक ग्रुप है बब्बर खालसा, ठीक है, बब्बर खालसा जो ग्रुप है ये खालिस्तान मूवमेंट की बात करता है, खालिस्तान की बात करता है, सेपरेटिस्ट ग्रुप है ये बेसिकली। बब्बर खालसा को वो ये ग्रुप एक उन चौंतीस ग्रुप में से एक ग्रुप है जिसको कि यूएपीए के अंडर में बैन किया गया है। यूएपीए के अंडर में ही रिसेंट में भी आपने देखा था कि पीएफआई को भी बैन किया गया था। उसी तरीके से बब्बर खालसा को भी काफी पहले 2016 में बैन कर दिया गया था। तो उसी बब्बर खालसा ग्रुप का इसको सपोर्ट था और उसी सपोर्ट से इसने 2021 में ये पंजाब के जो मोहाली में हेडक्वार्टर था वहां पर इसने अटैक किया था और उसके बाद ये कनाडा भाग गया था। अब हम देखते हैं कि यार ये सारे जो खालिस्तानी मूवमेंट के जो terrorist हैं ये हमेशा कनाडा क्यों भाग जाते हैं, या फिर हम देखते हैं कि जो जितने भी ये फ्रॉडस्टर्स या स्कैमस्टर्स हैं जैसे कि नीरव मोदी, विजय माल्या, ये सब लंदन क्यों भाग जाते हैं। तो देखो वहां के लॉज इनको सपोर्ट करते हैं इसलिए ये भाग जाते हैं। अगर आप देखोगे तो आपने देखा होगा कि नीरव मोदी जो था या जो विजय माल्या था वो लंदन भाग गया। क्यों? उसके पीछे का रीजन था वहां के लॉज। अब लंदन का लॉ ये कहता है कि वहां पर जाकर के कोई टू मिलियन यूरोस तक की इन्वेस्टमेंट कर देता है तो वहां पर उसको गोल्डन वीजा दे दिया जाता है। और जो इंडिया यूके की जो एक्सट्रेडिशन ट्रीटी है ना, उसके अंडर में ये चीज आती नहीं है, इसीलिए नीरव मोदी या विजय माल्या को एक्सट्रेडाइट कराने में इंडियन गवर्नमेंट को इतनी मशक्कत करनी पड़ रही है और वो एक्सट्रेडिशन हो नहीं पा रहा है, ना वो अरेस्ट हो रहे हैं, वहां पे खुलेआम घूम रहे हैं। तो इसलिए ऐसे लॉज की वजह से ये जो स्कैमस्टर्स हैं इनके लिए जो हेवन है वो क्या है, वो लंदन है। अब जो एक खालिस्तानी मूवमेंट है या जो terrorist है इनके लिए कनाडा क्यों ऐसा सेफ हेवन है? Because वहां के लॉज जो है वो काफी वीक है इस मामले में। ये लोग क्या करते हैं, ये लोग एक फेक पासपोर्ट पर इंडिया से भागते हैं और फेक पासपोर्ट पर जब कनाडा पहुंचते हैं ये, तो देखो फेक पासपोर्ट को ना आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी होता है। कोई पासपोर्ट ऐसा इतना रॉकेट साइंस नहीं है कि उसको पकड़ना बहुत मुश्किल है। फेक पासपोर्ट आइडेंटिफाई बहुत आराम से एयरपोर्ट पर हो जाता है। और ये एक पेपर बिल्कुल पब्लिश किया था कनाडा की न्यूज़ एजेंसी ने ही, वहीं का मैं आपको रिपोर्ट बता रहा हूँ कि ये लोग पकड़े जाते हैं एयरपोर्ट पर और फिर इनको कोर्ट नहीं ले जाया जाता है डायरेक्ट, पहले अथॉरिटीज इनसे पूछताछ करती हैं और सीधा सीधा जैसे ही इनके फेक पासपोर्ट पकड़े जाते हैं, ये जो है रेफ्यूजी स्टेटस क्लेम करते हैं। रेफ्यूजी स्टेटस मतलब कि हम अपनी कंट्री में बड़े ही आ, हमारे हमारी जान को खतरा है, हमारी कम्युनिटी को बहुत ज़्यादा खतरा है हमारी कंट्री में, जिस कंट्री से हम आते हैं, और वहाँ पर अगर हम फेक पासपोर्ट बना करके नहीं भागें तो हम यहाँ तक पहुँच ही ना पाए, हमें वो कंट्री मार देगी वहाँ पर। ये रीज़न दे करके ये रेफ्यूजी स्टेटस ग्रांट करते हैं। और ये सुनते ही कनाडा की जो अथॉरिटीज़ हैं वो इनके केस को फॉरवर्ड कर देती हैं कोर्ट में कि आपकी सुनवाई कोर्ट में होगी। लेकिन इतने सारे पेंडिंग रेफ्यूजी केसेस हैं ना कनाडा में कि इनकी जो सुनवाई है उसी को आठ से दस महीने लग जाते हैं, कि मतलब जो इनकी हियरिंग होनी है वो आठ से दस महीने बाद होगी। और तब तक इनको जो है वो कंप्लीट हाउसिंग का सुविधा दिया जाता है, प्लस वेलफेयर भी, वेलफेयर फंड्स मिलते हैं इनको। और कनाडा जैसी कंट्री में जाकर के गुम हो जाते हैं, वहां पर एक और फेक आइडेंटिटी अपनी क्रिएट करते हैं, सारे फेक जाली कागजात बनवाते हैं और वहां पर किसी और नाम से रहने लगते हैं और बड़े आराम से अपना जो पूरा काम है terrorist वाला चीज है उसको बहुत आराम से चलाते हैं। और इसीलिए ये जो खालिस्तानी terrorist हैं ये कनाडा में इतनी आसानी से पनप रहे हैं। प्लस हम सबको पता है क्योंकि ये मोस्टली सिख होते हैं और वहां पर सिख पॉपुलेशन काफी है कनाडा में, तो वोट परसेंटेज में भी ये काफी ज्यादा मायने रखते हैं। तो इसलिए भी कनाडा की गवर्नमेंट कुछ हद तक अनदेखा करती है इन terrorist को। और इसीलिए इंडिया की गवर्नमेंट जो है कनाडा से बहुत ही नाखुश है। और पिछले कुछ महीनों में हमने देखा है कि कनाडा से जो रिलेशन है इंडिया के वो काफी खराब हो चुके हैं। प्लस इंडियन गवर्नमेंट ने अब इस आतंकी को भी terrorist घोषित कर दिया है और पूरी कोशिश ये की जा रही है कि इन आतंकियों को एक्स्ट्राडाइट कराने की कोशिश की जाए कनाडा से इंडिया तक। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope this video helps. Thank you and have a nice day.